तो हमने देखा कि पूंजीगत प्राप्ति और आगमगत प्राप्तियां क्या हैं, इनमें क्या अंतर है। इसी तरह से हम देखते हैं कि पूंजीगत भुगतान और आगमगत भुगतान क्या है और इसमें हम अंतर देखेंगे कि इसमें इनको दोनों को हम एक दूसरे अलग कैसे करें। तो यहाँ पर पूंजीगत भुगतान हम देखते हैं कि वे सब व्यय जो पूंजीगत प्रकृति के होते हैं पूंजीगत भुगतान कहलाते हैं। लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजन होता है कि व्यय के बारे में हमने चर्चा की कि पूंजीगत व्यय, अब अब हम बात कर रहे हैं पूंजीगत भुगतान की, तो क्या ये व्यय और भुगतान अलग-अलग है? जी बिल्कुल अलग है। किस तरह से? हम यहाँ पर देखते हैं कि जो राशि जिस पर व्यय की जानी है, जिस मद पर, जिस पूंजीगत मद पर, जिस कैपिटल आइटम पर वो व्यय की जानी है, वो पूरी की पूरी राशि पूंजीगत व्यय मानी जाती है। लेकिन एक्चुअल उसमें से जो पेमेंट की जाती है, वास्तविक रूप से उसमें से जो भुगतान कर दिया जाता है, उसको हम भुगतान मान लेते हैं या हम कहें पूंजीगत भुगतान मान लेते हैं। एक उदाहरण के तौर पे यहाँ पे हम देखते हैं कि एक भूमि पाँच लाख रुपए में खरीदी गई और इसको खरीदने के लिए एक लाख रुपए दे दिए गए। कितनी है उस भूमि की कीमत? पाँच लाख रुपए। कितना पेमेंट कर दिया गया है? एक लाख रुपए दे दिया गया है। तो अभी हम ये मान लेंगे कि टोटल पूंजीगत व्यय कितना है? पाँच लाख, लेकिन पूंजीगत भुगतान कितना है? केवल एक लाख। तो ये डिफरेंस हम यहाँ पर समझ पा रहे हैं कि व्यय और भुगतान दोनों में क्या अंतर है, एक्सपेंस एंड पेमेंट। ठीक ऐसे ही हम आगमगत व्यय और आगमगत भुगतान में ही में भी अंतर कर पाते हैं। आगमगत के बारे में जितना हमने समझा, उन सभी सिद्धांतों को अगर हम फॉलो करते रहें तो हम देखते हैं कि सामान्य व्यापार संचालन से जो व्यय उत्पन्न हो रहा है, उस उत्पन्न व्यय की राशि आगमगत व्यय होगी, लेकिन जो भुगतान कर दिया गया वो आगमगत भुगतान होगा। मान लीजिए वेतन देना है या वेतन की राशि है यहाँ पर बीस हजार रुपये, पाँच हजार रुपये वेतन दिया गया, तो आगमगत व्यय है यहाँ पर बीस हजार रुपये और आगमगत भुगतान होगा यहाँ पर पाँच हजार रुपये। तो इस तरह से हमको डिफरेंस करना है पूंजीगत व्यय और पूंजीगत भुगतान में और आगमगत व्यय और आगमगत भुगतान में। तो ये तो हमने बात की भुगतान की। अब हम देखें लाभ। लाभ को कैसे हम आइडेंटिफाई करें कि ये पूंजीगत लाभ है कि आगमगत लाभ है। तो क्योंकि हमने देखा कि हम पूंजीगत शब्द की अवधारणा और आगमगत शब्द की अवधारणा को बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। अब यहाँ पर हम बहुत आसानी से कह सकते हैं कि वो सभी लाभ जो स्थायी संपत्तियों से प्राप्त किए गए हैं अनावर्तक प्रवृत्ति के हैं, बहुत बड़ी राशि में जिनकी राशि की मात्रा ज़्यादा है, उससे संबंधित जितने लाभ हैं वो पूंजीगत लाभ के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। जिसे एक उदाहरण के आधार पर या कुछ बिंदुओं के आधार पर हम देखें तो वो सभी लाभ जो किसी स्थायी संपत्ति से संबंधित है, यानी कि स्थायी संपत्ति के विक्रय से संबंधित है। जिसे मान लीजिए एक मशीनरी हमने खरीदी थी दस हजार रुपए की, दो तीन साल तक हम हमने उसको यूज़ किया, घटकर उसकी स्क्रैप वैल्यू हो गई थी आठ हज़ार। जब भी हम कोई स्थायी संपत्ति खरीदते हैं हम उसका डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते चलते हैं, मूल्यह्रास की हम उस पर गणना करते चलते हैं, और जिस दिन हम उसको बेच रहे हैं हम उस दिन उसकी मार्केट कॉस्ट उसकी देखते हैं कि कितनी थी। मान लीजिए स्क्रैप वैल्यू घटाने के बाद उस मशीन की जो कॉस्ट है वो एट थाउजेंड थी, उसको हमने बेचा टेन थाउजेंड में, तो हम ये मानेंगे कि टू थाउजेंड यहाँ पर हमको जो डिफरेंस आ रहा है, जो प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि ये स्थायी संपत्ति को बेचने से प्राप्त हो रहा है, यानी ये हमारे लिए पूंजीगत लाभ है। तो केवल मशीन ही नहीं, कोई भी भूमि हो, भवन हो, फर्नीचर हो, मोटर व्हीकल हो, किसी भी तरह की स्थायी संपत्ति को बेचने से जो लाभ प्राप्त होगा वो पूंजीगत लाभ के अंतर्गत आएगा। दूसरा उदाहरण यहाँ पर हम देख सकते हैं कि किसी व्यापार को क्रय करने से लाभ। हम किसी ऐसे बिजनेस को क्रय कर ले जो ऑलरेडी बहुत प्रॉफिट में चल रहा है, पहले से उसमें बहुत लाभ है, तो वो प्रॉफिट भी, क्योंकि व्यापार भी स्थायी संपत्ति है हमारे लिए, हम बिजनेस पूरा खरीद रहे हैं, तो वो लाभ भी हमारे लिए पूंजीगत लाभ होगा। ठीक इसी प्रकार हम देखते हैं कि कंपनी की स्थापना के पूर्व के लाभ, हम कोई फर्म स्थापित कर रहे हैं और पहले से हम उसको ऑपरेट कर रहे हैं और उसमें प्रॉफिट हमको ऑलरेडी हो रहा है, तो क्योंकि वो भी कंपनी से ही रिलेटेड है, व्यवसाय से रिलेटेड है, तो वो जो लाभ होगा उसको भी हम पूंजीगत लाभ में ही शामिल करेंगे। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये होती है कि अंशों और ऋण पत्रों के निर्गमन पर लाभ। अंशों और ऋण पत्रों का निर्गमन हम तीन तरह से करते हैं। एक तो हम सममूल्य पे निर्गमित करते हैं, यानी मान लीजिए उदाहरण के लिए दस रुपए के शेयर को हम दस रुपए में ही इशू कर दिए। दूसरा, हम उसको बट्टे पे निर्गमित करते हैं, डिस्काउंट पे, यानी दस रुपए के शेयर को अगर हम आठ रुपए पे निर्गमित कर देते हैं तो दो रुपए की जो अमाउंट है, क्योंकि हमने कम पे निर्गमित किया तो हम उसको डिस्काउंट मान लेंगे। तीसरी कंडीशन बनती है प्रीमियम पर निर्गमन। दस रुपए के एक शेयर को हम बारह रुपए में निर्गमित कर देते हैं और वो निर्गमित हो भी जाता है, बिक भी जाता है। तो यहाँ पर जो दो रुपए डिफरेंस आ रहा है, बढ़ा हुआ हमको जो मूल्य मिल रहा है, वो प्रीमियम पर निर्गमन है। यहाँ पर जो दो रुपए का एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि शेयर से रिलेटेड है, शेयर हम क्यों इशू कर रहे हैं? कैपिटल के लिए, पूंजी प्राप्त करने के लिए, तो उससे रिलेटेड अगर हमको कुछ प्रॉफिट यहाँ पर दिखाई देता है तो वो भी पूंजीगत लाभ के अंतर्गत ही शामिल किया जाएगा।
एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये देखने को मिलती है, अंशों के हरण पर प्राप्त लाभ, profit on forfeiture of share. अंशों के हरण को हम समझें तो कई बार क्या होता है कि कंपनी जब अपने अंशों को निर्गमित करती है, यानी कि मार्केट में बेचती है, जनता को वो बेचती है, तो अंशों की जो राशि होती है, शेयर्स की जो वैल्यू होती है, वो पूरी की पूरी राशि कंपनी एक साथ प्राप्त नहीं करती, बल्कि छोटे-छोटे टुकड़ों में जब उसको जितनी राशि की ज़रूरत पड़ती है उतनी राशि को वो प्राप्त करती है। एक उदाहरण से हम इसको समझें। मान लीजिए एक कंपनी ने दस रुपए वाले एक हज़ार शेयर निर्गमित किए, यानी कि उसको एक हज़ार शेयर्स पे दस रुपए यानी दस हज़ार रुपए प्राप्त होंगे। अब एक शेयर कितने का है? दस रुपए का। नंबर ऑफ शेयर कितने हैं? एक हज़ार। इस दस हजार की जो राशि है या एक शेयर पे दस रुपए की जो राशि है उसको कंपनी एक साथ नहीं लेगी। कई बार ऐसा लेती भी है, लेकिन जनरली टुकड़ों में ही प्राप्त किया जाता है। तो ये जो दस रुपए है ये कई टुकड़ों में प्राप्त किए जाएँगे। इसमें से कुछ राशि, जैसे मान लीजिए एक रुपए आवेदन पर, यानी जब आवेदनकर्ता फर्म को, कंपनी को आवेदन करेगा कि हम आपके शेयर्स खरीदने के लिए तैयार हैं, तब वो एक शेयर पर एक रुपए देगा फर्म को। दूसरा स्टेप होता है अलॉटमेंट। अगर कंपनी उस अंश के का जो क्रेता है, खरीदने वाला है, उसको अंश अलॉट करना चाहती है, आवंटित करना चाहती है, तो आवंटन करेगी। और जब वो आवंटन करेगी, जब कंपनी अंशों का आवंटन करेगी तो कुछ धनराशि वो अगले व्यक्ति से प्राप्त करेगी जिसको कि वो अंशों का आवंटन कर रही है। तो मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पर इस दस रुपए में से दो रुपए आवंटन के समय कंपनी ने ले लिए। अब कुल मिलाकर इस दस रुपए में से कितने कंप-, कितने पैसे कंपनी ने ले लिए? तीन रुपए ले लिए। अब सात रुपए और बचते हैं। इस सात रुपए को कंपनी जब उसको जरूरत पड़ेगी तब वो टुकड़ों में मांगेगी। इसके लिए कंपनी कॉल करती है, याचना करती है, जिसे हम first call, second call, third and final call के नाम से जानते हैं। तीन बार टुकड़ों में मांग सकती है। हो सकता है कि ये पूरा सात रुपए एक बार फर्स्ट कॉल में ही मांग ले, या हो सकता है कि तीन रुपए एक बार फर्स्ट कॉल में मांग ले और चार रुपए सेकंड कॉल में मांग ले। एक एग्जाम्पल से हम ऐसे समझते हैं कि मान लो कंपनी ने तीन रुपए इसमें से फर्स्ट कॉल में मांग लिए और बाकी जो चार रुपए बचे थे वो सेकंड कॉल में मांग लिए, यानी सेकंड कॉल द्वितीय याचना ही इसकी अंतिम याचना यानी फाइनल कॉल थी। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि टोटल दस रुपए कंपनी ने स्टेप बाय स्टेप मांग लिए।
आवंटन के बाद, आवंटन और उसके साथ जितनी राशियाँ हैं उसके लिए कंपनी कॉल करती है, पैसे मांगती है, जितना शेयर उसने बेचा है उसके लिए वो कॉल करती है। लेकिन कई बार ऐसे होता है कि बार-बार कंपनी के कॉल करने पर भी जो अंशों का क्रेता होता है, जिसने शेयर्स खरीद के रख लिए हैं कंपनी के, वो उस अंशों पर याचना की राशि का भुगतान ही नहीं करता है। ऐसे कंडीशन में कंपनी परेशान होकर उसके शेयर को फॉरफिट कर लेती है, हरण कर लेती है उनके अंशों का। और क्या करती है कि हरण के पहले जो पैसा प्राप्त हुआ था उसको उसको कंपनी जब्त कर लेती है, फॉरफिट कर लेती है उनके अंशों को। और फिर उन्हीं अंशों को ये कंपनी किसी दूसरे शेयर होल्डर को सेल कर देती है, यानी रीसेल कर देती है, पुनर्निर्गमित कर देती है। तो एक तो उन अंशों पर फिर से उसको सारी राशियाँ प्राप्त होगी, दूसरा पहले से उसको जो राशि प्राप्त हो गई थी उसको जब्त कर लिया कंपनी ने, तो ये तो पूरा का पूरा प्रॉफिट हो गया कंपनी को। अब क्योंकि ये रिलेटेड टू कैपिटल है, एक पूंजी एकत्र करने से संबंधित ये लाभ है, तो यहाँ पर अंशों के हरण पर जो राशि प्राप्त होगी वो पूंजीगत लाभ के अंतर्गत आ जाएगी। इसी तरह से एक पॉइंट हम देखते हैं, ऋण पत्रों के भुगतान पर लाभ। अंशों की तरह कंपनी कई बार ऋण पत्रों का निर्गमन भी करती है। ऋण पत्रों के आधार पर वो जनता से ऋण के रूप में कुछ राशि प्राप्त करती है और बदले में उसको ब्याज स्वरूप कुछ लाभांश का भुगतान कंपनी करती है। तो यहाँ पर जब ऋण पत्रों का निर्गमन करती है तो वहाँ कंपनी को जो प्रीमियम रिलेटेड कुछ प्रॉफिट अगर उसको प्राप्त होता है तो वो सबका सब पूंजीगत लाभ के अंतर्गत चला जाता है। पूंजीगत और आगमगत शब्द की इसी अवधारणाओं को अगर हम लाभ या हानि से कनेक्ट कर दें, यानी कि हम जानना चाहें कि पूंजीगत लाभ क्या है और पूंजीगत हानि क्या है, तो यहाँ पर हमको साफ स्पष्ट हो जाता है कि वो सभी लाभ जो सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित होते हैं वो आगमगत लाभ के अंतर्गत आते हैं। क्योंकि आगमगत शब्द की अवधारणा में ही हमने समझ लिया है कि जो आवर्तक प्रवृत्ति का है, जो सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है और जिसकी धनराशि अपेक्षाकृत पूंजीगत से कम है। तो इस तरह के जो व्यय होते हैं वो हमको कुछ आ, जिस जिन नामों से हम उनको संबंधित करते हैं वो कुछ इस तरह के होते हैं, जैसे माल के विक्रय से लाभ। कोई भी व्यापारी माल का विक्रय इसलिए करता है कि उसको कुछ हिस्सा लाभ प्राप्त हो सके। तो माल के विक्रय पर किसी व्यापारी को जो भी लाभ प्राप्त होता है वो आगमगत लाभ के अंतर्गत आता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि माल को बेचना एक सामान्य व्यापार संचालन की क्रिया है।
आवर्तक प्रवृत्ति का है। हमेशा जो व्यापारी होता है उसका काम यही होता है कि वो व्यापार में माल को बेचे। तो क्योंकि ये सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है, आवर्तक प्रवृत्ति का है, इसलिए यहाँ पर जो लाभ उत्पन्न होता है किसी माल को बेचने से प्राप्त होने वाला लाभ आगमगत लाभ के अंतर्गत आता है। ठीक इसी तरह हम देखते हैं कि जो प्राप्त किराया है, प्राप्त कमीशन है, प्राप्त बट्टा है, अगर ये आवर्तक है यानी कि बार-बार प्रति माह कुछ महीने के भीतर प्राप्त हो रहा है यानी आवर्तक प्रवृत्ति का है, तो इन सभी प्राप्तियों को हम आगमगत प्राप्ति मान लेते हैं और इसे ही हम आगमगत लाभ के अंतर्गत शामिल कर लेते हैं। यहाँ हमको ये ध्यान में रखना होता है कि ये जो आगमगत लाभ है ये वर्ष के अंत में लाभ हानि खाते में जमा कर दिए जाते हैं, जबकि पूंजीगत लाभ जो होते हैं उनको हम कहीं ना कहीं चिट्ठे में ले जाते हैं, लेकिन बात जब आगमगत लाभ की आती है तो वो लाभ हानि खाते के मदों के अंतर्गत शामिल कर लिए जाते हैं और यही वो लाभ होते हैं जो किसी व्यापार का शुद्ध लाभ ज्ञात करने में सहायक होते हैं।
पूंजी और आगमगत लाभ में अंतर। प्रकृति के आधार पर पूंजीगत लाभ किसी स्थायी संपत्ति के विक्रय से प्राप्त होने वाला लाभ कहलाता है, जबकि आगमगत लाभ वह है जिसमें जिन वस्तुओं का व्यापार किया जाता है उसके विक्रय से होने वाला लाभ आगमगत लाभ कहलाता है। दूसरा, लेखा के आधार पर पूंजीगत लाभ पूंजी या पूंजी संचिति खाते में लिखा जाता है, जबकि आगमगत लाभ लाभ हानि खाते में जमा यानी क्रेडिट साइड में लिखा जाता है। निरंतरता के आधार पर पूंजीगत लाभ व्यापार में निरंतर नहीं होता है, जबकि आगमगत लाभ व्यापार में निरंतर होता रहता है। प्रभाव के आधार पर पूंजीगत लाभ इस प्रकार के लाभ का प्रभाव सीधे ही पूंजी पर पड़ता है, जबकि आगमगत प्रकार के लाभ का प्रभाव लाभ हानि खाते पर पड़ता है।
अब अगर हम यहाँ पर बात करें पूंजीगत हानि और आगमगत हानियों की, तो यहाँ पर भी बिल्कुल वही कंसेप्ट फॉलो करते हैं हम। पूंजीगत शब्द की अवधारणा और आगमगत शब्द की अवधारणाओं को जब हम व्यापार की हानियों से जोड़ देते हैं तो हमको जो हानि वहाँ पर दिखाई देती है वो या तो पूंजीगत हानि होती है या आगमगत हानि होती है।
जैसे कि हमने जाना कि पूंजीगत जो शब्द है वो कहीं ना कहीं स्थायी संपत्तियों से कनेक्ट होता है, वो अनावर्तक प्रवृत्ति का होता है। एक बहुत बड़ी धनराशि उस पर व्यय की जाती है या उसमें हानि होती है। तो इन्हीं अवधारणाओं को ध्यान में रखते हुए हम ये कह सकते हैं कि जो पूंजीगत हानियाँ होती हैं वो कहीं ना कहीं स्थायी संपत्तियों से संबंधित होती हैं। एक उदाहरण के तौर पर हम देख लें कि एक मशीनरी जो दो लाख रुपए में खरीदी गई थी, कुछ समय के पश्चात क्षतिग्रस्त हो गई और पचास हजार रुपए में उसको बेच दिया गया, बेचना पड़ा। यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए की हानि हो रही है। हालांकि कुछ डेप्रिसिएशन वैल्यू लेस करने के बाद हम उसकी लाभ या हानि की कैलकुलेशन करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम एक सीधे सरल उदाहरण से समझ सकते हैं कि दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, जितने में हम उसको खरीद कर लाए थे व्यापार के लिए और जितने में हम उसको बेच दे रहे हैं, दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो हानि तो है, लेकिन हमको ये पता लगाना है कि कौन सी हानि है, पूंजीगत हानि है कि आगमगत हानि है। अब क्योंकि जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो एक मशीनरी है, एक स्थायी संपत्ति है, यानी कि यहाँ पर जो हानि हो रही है वो पूंजीगत हानि के अंतर्गत कैलकुलेट की जाएगी। एक चीज अगर यहाँ पर देखिए कि क्यों होती है पूंजीगत हानियां, इनके उत्पन्न होने के कारण क्या है, तो सबसे पहली बात हमको यहाँ ये देखने को मिलती है कि व्यापार की स्थायी संपत्ति के विक्रय के कारण ये उत्पन्न होती हैं। व्यापार में जो स्थायी संपत्तियां प्रयोग में लाई जाती रही होती हैं, समय-समय पर उनको कई बार बेचना पड़ता है, या तो वो क्षतिग्रस्त हो जाती है, टूट-फूट हो जाती है, या आउटडेटेड हो जाती है, या अन्य किसी कारण से उनको बेच दिया जाता है। तो क्योंकि वो स्थायी संपत्ति है, इसलिए उनके विक्रय पर जो भी हानि होगी उसको पूंजीगत हानियों में शामिल किया जाएगा। दूसरी हानि उत्पन्न होती है जब ऋण पत्रों के भुगतान पर प्रीमियम दिया जाता है, यानी कि जितना ऋण लिया गया था उससे कहीं ज़्यादा चुकाया जाता है। तो यहाँ पर भी जो डिफरेंस की अमाउंट होती है वो हानि, पूंजीगत हानि के अंतर्गत आती है, क्योंकि हमने देखा था कि ऋण के रूप में हम पूंजी को प्राप्त कर रहे होते हैं, यानी ऋण पत्रों के बदले जो राशि प्राप्त होती है वो पूंजीगत राशि पूंजीगत प्राप्ति के अंतर्गत आती है। अब क्योंकि ये पूंजीगत प्राप्तियों से ये हानियां हो रही हैं तो कहीं ना कहीं ये हानि, अ, पूंजीगत हानियों के अंतर्गत कैलकुलेट कर ली जाएंगी। एक चीज यहाँ पर हम देखते हैं कि अंशों और ऋण पत्रों के निर्गमन पर देय बट्टा। हमने देखा था कि अंशों या ऋण पत्रों का निर्गमन हम तीन प्रकार से कर सकते हैं। एक तो इन अंशों का या फिर ऋण पत्रों का निर्गमन सम मूल्य पर किया जाता है। सम मूल्य यानी कि दस रुपये का ऋण पत्र दस रुपये में ही निर्गमित कर दिया गया, एक एग्जाम्पल के तौर पे।
कई बार प्रीमियम पर इसका निर्गमन किया जाता है, यानी दस रुपये का ये अंश पत्र या ऋण पत्र बारह रुपए में निर्गमित किया गया, तो जो डिफरेंस की अमाउंट आती है दो रुपये, वो प्रीमियम है। और कई बार ये जो अंश या फिर ऋण पत्र है ये अपने अंकित मूल्य से कम मूल्य पर निर्गमित किया जाता है, यानी कि दस रुपये का ये अंश पत्र या ऋण पत्र आठ रुपये में मान लो निर्गमित किया जाता है, तो यहाँ पर दो रुपये का जो बट्टा दिया जा रहा है वो हानि है। लेकिन वो कौन सी हानि है? पूंजीगत हानि है। क्यों? क्योंकि अंशों या ऋण पत्रों का निर्गमन क्यों किया गया था? पूंजी एकत्र करने के लिए किया गया था। तो अगर यहाँ पे किसी प्रकार की कोई हानि होती है तो उसको पूंजीगत हानि में शामिल कर लिया जाएगा। एक पॉइंट हमको यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि अप्रचलन के कारण स्थायी संपत्तियों से पूर्ण हानि। कई बार जैसे कि हमने बात की कि बहुत सारे स्थायी संपत्तियां जिनको हमने खरीद लिया फिर वो आउटडेटेड हो गई, अप्रचलित हो गई। हम देखते हैं कि आए दिन कोई ना कोई नई टेक्नोलॉजी, कोई ना कोई नई टेक्निक आते रहती है और उसके कारण जो पुरानी मशीनें होती हैं वो आउटडेटेड हो जाती हैं। कंप्यूटर सिस्टम के संबंध में भी हम देखते हैं कि बहुत जल्दी जल्दी ये चेंज होता है और जो भी स्थायी संपत्ति हम एक कंप्यूटर के रूप में खरीदे रहते हैं वो थोड़े समय के बाद फिर आउटडेटेड हो जाती हैं। जैसे कि हमने देखा कि टाइपराइटर जो था वो कंप्यूटर के अस्तित्व में आने के बाद पूरी तरीके से आउटडेटेड हो गया, कंप्यूटर ने उसको पूरा का पूरा रिप्लेस कर दिया। ऐसी कई परिस्थितियां कई बार आती हैं। ऐसी कंडीशन में इन पुरानी संपत्तियों के अप्रचलन से, इनके रिप्लेस हो जाने से जो हानि होती है वो सभी हानियां पूंजीगत हानि के अंतर्गत आती है, कैपिटल लॉस होती है। इसलिए क्योंकि वो किससे संबंधित है? स्थायी संपत्तियों से संबंधित है। इसी तरह हम देखते हैं कि स्थायी संपत्ति कई बार दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। कोई नई मशीनरी है, कोई नया भवन है जो स्थायी संपत्तियों के अंतर्गत जिसकी गणना हम कर रहे हैं, कोई दुर्घटना हो जाती है, आग लग जाती है, किसी अन्य कारण से वो पूरी की पूरी दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, क्षतिग्रस्त हो जाती है। तो यहाँ पर जितनी हानि हुई वो पूरी की पूरी हानि पूंजीगत हानियों में शामिल कर ली जाएगी, क्योंकि ये हानि स्थायी संपत्तियों से संबंधित है। ये तो हमने बात की पूंजीगत हानि की। अब इसी के आधार पर अगर हम आगमगत अवधारणा को इन हानियों से जोड़ दें तो हम देखेंगे कि वो सभी हानियां जो व्यापार संचालन से संबंधित होती हैं, आवर्तक प्रवृत्ति की होती हैं, कई बार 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 होते रहती है व्यापार में, या इनकी जो धनराशि होती है ये बहुत बड़ी अमाउंट नहीं रहती, छोटी मोटी अमाउंट रहती है, लॉस हो जाते हैं कई बार।
इनको हम लाभ हानि खाते में इनकी प्रविष्टि हम करते हैं, जबकि पूंजीगत जो हानियां होती हैं उनकी प्रविष्टियां हम स्थायी संपत्ति के रूप में जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं, चिट्ठा बनाते हैं, तो वहां पर हम उसको प्रदर्शित करते हैं। तो आगमगत हानियां क्या है, कब उत्पन्न होती हैं, इस पर एक नज़र डालें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वे सभी हानियां जो सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित होती है, यानी कि जो काम चल रहा है, व्यापार जो चल रहा है, वहाँ पर जो हानियां उत्पन्न होते रहती हैं समय-समय पर, वो सभी हानियां इसके अंतर्गत आती हैं। जैसे माल के क्रय विक्रय पर हानि होती है। हमने पूंजीगत लाभ में देखा था कि स्थायी संपत्तियों के क्रय विक्रय पर जो लाभ होता है या जो हानियां होती हैं वो पूंजीगत लाभ हानि होती हैं, लेकिन माल जो है वो एक आगमगत अवधारणा है। तो माल के क्रय विक्रय पर भी कई बार व्यापारियों को जैसे लाभ होता है वैसे हानि भी होती है। तो यहाँ पर जो हानियाँ होती हैं क्योंकि वो व्यापार संचालन से संबंधित है, व्यवसाय की प्रकृति ही अगर ऐसी है कि माल को खरीदा बेचा जाएगा, ये रोज का काम है, तो यहाँ पर अगर कोई हानि होती है तो उसको हम आगमगत हानि में मान लेते हैं।
पूंजीगत हानि एवं आगमगत हानि में अंतर। पहला, हानि के आधार पर पूंजीगत हानि के अंतर्गत इस प्रकार की हानि व्यवसाय के स्थायी संपत्ति के विक्रय के परिणाम स्वरूप होती है, जबकि आगमगत हानि व्यापारिक क्रियाओं के फलस्वरूप होती है। दूसरा, समय के आधार पर पूंजीगत हानि विशेष परिस्थितियों में होती है, जबकि आगमगत हानि व्यापारिक वस्तुओं के क्रय विक्रय के परिणाम स्वरूप होती है। तीसरा, लेखा के आधार पर पूंजीगत हानि का लेखा चिट्ठे के संपत्ति पक्ष की ओर किया जाता है, जबकि आगमगत हानि का लेखा लाभ हानि खाते के पक्ष में किया जाता है। प्रभाव के आधार पर पूंजीगत हानि से संपत्ति का मूल्य कम हो जाता है, जबकि आगमगत हानि में व्यापार का लाभ कम हो जाता है।
या ऐसा कई बार होता है कि बट्टा दिया जाता है माल के विक्रय को बढ़ावा देने के लिए, तो वहाँ पर छोटी-मोटी ये जो हानियाँ होती है कि बट्टा दिया जाना तो व्यापार संचालन से संबंधित है। कोई भी व्यापारी अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए, विक्रय को बढ़ाने के लिए डिस्काउंट देता है। अक्सर आप मॉल्स में या किसी दुकानों में किसी विशेष अवसर पर देखते होंगे कि डिस्काउंट के बोर्ड लगे रहते हैं। हालांकि ये उनकी इंटरनल पॉलिसी है कि वो क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्यों आ, बट्टा दे रहे हैं, लेकिन एक कहीं ना कहीं लोगों की मानसिकता रहती है कि वहाँ पर हमको डिस्काउंट मिल रहा है, बट्टा मिल रहा है, तो उस स्थान से हमको माल खरीदना चाहिए। यानी कि व्यापारी लोगों को आकर्षित करने के लिए, कस्टमर को आकर्षित करने के लिए अगर डिस्काउंट देता है तो जो भी उसको छोटी-मोटी हानि वहाँ पर होती है, जो भी डिफरेंस आता है उसकी विक्रय मूल्य और वास्तव में जो उसका मूल्य निर्धारित किया गया था उसमें, तो इन दोनों के बीच के डिफरेंस को हम आगमगत हानि ही मानेंगे।
ठीक इसी तरह से कई बार मूल्य में गिरावट आ जाती है। हमने मांग और पूर्ति के अंतर्गत देखा कि ये दो ऐसी शक्तियाँ हैं मांग और पूर्ति की जो पूरी तरह से बाजार को प्रभावित कर देती हैं। किसी बाजार में जब किसी वस्तु की मांग बहुत अधिक बढ़ जाती है तो उसकी पूर्ति घटने लगती है, सप्लाई कम हो जाती है। इसके विपरीत अगर किसी समय बाजार में किसी वस्तु की मांग जो है वो घट जाती है तो उसकी पूर्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है और ऐसी कंडीशन में उसके मूल्य पर, उसकी कीमत पर इफेक्ट पड़ता है और उस वस्तु की कीमत बहुत कम हो जाती है। अब क्योंकि उत्पादक को तो अपना स्टॉक क्लियर करना है, माल बेचना है, ऐसी कंडीशन में फिर वो कम कीमत पर जो उसकी पहले से निर्धारित जो उसका विक्रय मूल्य था उससे भी कम कीमत पर उसको माल बेचना पड़ता है। यानी मूल्य गिरावट के कारण उस व्यापारी को जो हानि उठानी पड़ती है वो आगमगत हानि के अंतर्गत आती है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये तो सामान्य व्यापार संचालन की क्रियाएं हैं। किसी भी बाजार में किसी भी वस्तु का मूल्य हमेशा स्थायी नहीं रहता है। बहुत से कारण होते हैं जिसके कारण बाजार में किसी भी वस्तु का मूल्य लगातार घटता या बढ़ता रहता है।